नमस्कार सस्रीकाल असलामालेकम मैं हुर विंदर सिंग और आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी डेड्स प्रॉपर्टी मॉल और एक और बजट वाली कुठी नाइटी सेवन गज के अंदर बनी हुई आपको दिखाने आए हैं जिविकपुर में पटैला रोड के पर तो अभी एलेक्शन भी चल रहे हैं पंजाब में भी एलेक्शन भी दसमाई को जंदर में इलेक्शन होने हैं करनाड का में हो चुके हैं और अब वो जो एक बात होती है एक शेर आरा था बिमाग में कि ये जो सत्ता पे हैं काबिस किराएदार हैं अपना मकान थोड़ी है सभी का खून शामल है इसकी मिट्टी में सभी का खून शामल है इसकी मिट्टी में किसी के बाप का हिंदोस्तान थोड़ी है तो कई बार कुछ बंदे यही समयते हैं कि हमारा ही सब कुछ है बाकी सब तो यूई है तो उसी frustration के लिए frustration आने के बाद ऐसे शेर राहतन दौरी जी ने लिखा है तो यह हमका फेवरेट था और बहुत लोगों यह पढ़ते हैं जब anti government यहां कुछ ऐसा विवाद होता है सरकार के साथ तो यह शेर अक्सर लोग सुनाते हैं तो चलो यह तो political बात हुई अब हम residential बात पे आते हैं तो residential बात यह है कि यह एक घर है जिसकी बाहर से सीड़िया है 97 गज के अंदर बना हुआ और यह दो bedroom नीचे बने हुए हैं उपर छट है आप अपना घर बना सकते हैं यहां गाड़ी की parking यह कि हमें पिच्छे हो जाएगी बाहर यह वेस्ट फेसिंग जो इसका घर है इस तरफ वाशिंग एरिया बनाया हुआ है और बाहर से सीड़ी मार्बल तो कि अभी आंदी चली थी तो थोड़ा सा उसको जैसे सफाई की दिक्कत है लेकिन चीजें अच्छी बने होई है वाल पेपर सबसे पहले जैसे हम बाहर से इंटर गरेंगे तो यह गोल्डन चेड का वाल पेपर है काफी अच्छा लग रहा है उपर डाउन सिलिंग है काफी अच्छा डिजाइन बनाया हुआ है और इस तरफ वेंटिलेशन के लिए विंडो है और यह दर्वाजा है बाहर से इंटरी के लिए ड्राइन ओम की और जाली वाला दर्वाजा है कि दिन के टाइम में आपको रौशनी आती रहे यहां LED पैनल है जो इतनी जूट होती है और नीचे यहां पे कबड बनाए हुए है स्टोरेज के लिए सामने इस तरफ किचन है ओपन और किचन के अंदर आप जो स्टैंड है रैक्स है वो भी आपको पास आके दिखा देते हैं कि जो लेटेस्ट आजकल फोडेबल में चलते हैं वही यहां पे समान लगाया हुआ है उपर भी कबड है और चिमनी की परविजन दे रखी है आरो की परविजन दे रखी है और दो कमरे हैं दोनों कमरों में आईए क्या-क्या है अंदर वो दिखा देते हैं तो जैसे अंदर इंटर करेंगे तो यहां पे सेम golden cover का wall paper आपको दिखने में अच्छा लगएगा अलमारी है काफी deep है और dressing है उपर cupboards है चट पे down ceiling हो रखी है और इस तरफ जाली का दर्वाजा है और बाहर इसका washing area बना हुआ है अब चलते हैं दूसरे कमरे के अंदर दूसरे कमरे के अंदर फिर सेम यहां पे जो wall paper है उसमें design change किया गया है थोड़ा सा dark shade दिया गया है cupboards यहां पे भी complete है और full length तक है down ceiling यहां पे भी हो रखी है और इसका attached washroom भी है जो कि almost ready है वो भी आपको tile दिखा देते हैं यहां पे लगी हुई और यहां पे इस जगा पे window दी गई है तांके आप pool लगा सके और बाहर से रोश्णी और हवा दोनों आपको आ सके अब इसकी जो prize है 58 lakh रुपीज रखी हुई है 97 गज़े बना हुआ है और यह जेरिकपूर से पटेला रोड के उपर Victoria City कॉलनी है उसके अंदर है जब airport रोड से आप आओगे तो जेरिकपूर की तरफ left मुटते ही आगे high ground रोड आता है जो इसको air frustration की तरफ भी जाते है उसी से राइट आपको Victoria City बहुत बटी टांशिप है इसके अंदर यह वाली जो कोठी है यह west facing है यह कोठी है और यह दो bedroom hall kitchen ground floor पे है और first second आप future में बना सकने है तो 58 lakh rupees की demand है जो कि market के साब से बेचने वाले को लगता है कि मैं बहुत genuine मांग रहा हूं और उस तक खरीदने वाले को लगे कि यह बहुत genuine demand है लेकिन क्या करें यही formula है बेचने वाले को जादा जादा चाहिए खरीदने वाले को कम से कम चाहिए पर कहीं बीच में बात बन जाती है तो आपकी भी बात कहीं न कहीं बन जाएगी अगर आपको यह कोठी बसंद आती है आपको location बसंद आती है तो आपकी बात कहीं न कहीं बन जाएगी जिर्गपुर के अंदर ये वाला एरिया जो है पटेला रोड वाला ये इसमें बड़े-बड़े मौल आ रहे हैं और ये एर्पोर्ट रोड से इनेक्टड है तो इसलिए आप इसकी थोड़ी वैल्यू पहले से बढ़ चुकी है और नए जो प्लॉटिंग आ रही है सारी 45,000 प्लस जितने भी नए प्लॉट आ रहे है 45 से शुरू हो रहे हैं और जिर्गपुर से जो एर्पोर्ट रोड को जाती है एक रोड उसके ओपर जितने में प्लॉट आते हैं सबका प्राइस 45 से 55 के बीच में हो चुका है इसलिए कोठियों की गीमत में बढ़ चुकी है तो अ अच्छी लगे है अच्छी लगेगी तो आप आगे बात भरा सकते हैं नेकोशेशन कर सकते हैं और अगर बात बन जाए तो फिर बदाईयां हों बदाईयां हों सबको बोल सकते हैं तो उमीद करते हैं यह वीडियो आपके काम की होगी आज के लिए इतना ही मिलते हैं लिव झाल झाल